हेलो फ्रेंट्स वेलकम बेक टू माई चैनल फ्रेंट्स आज हम आपको 5-6 एर बेबी के लिए बहुती प्यारी सी फ्रोक बनाना सिखा रहे हैं जिसको आप बहुत आसानी से घर पर बना सकते हैं हमने स्टेप बाई स्टेप वीडियो में आपको बताया है इसके लिए हमने 2. 2.25 cm फेब्रिक लिया है यानि सवा 2 मिटर फेब्रिक लिया है आईए वीडियो शुरू करते हैं यह देखिए फ्रेंड्स यहां पर हमने 2 पीस ले लिए हैं जिसकी लेंद 11 इंच है और चोडाई में यह 15 इंच है अब हम इसको फोल्ड कर लेते हैं फोल्ड लेयर यहां पर इसकी हो गई है शुल्डर हमें इसका 5 इंच रखना है और आर्म होल हमें 5.5 इंच रखना है यहां से हम इसको चकोर कर देते हैं आर्म होल में इसके गोलाई कर देते हैं यहां से नीचे की साइड से फिटिंग के लिए हम इसमें आधा इंच का निशान लगा लेते हैं और उपर तक इसको मिला लेते हैं इससे फिटिंग बहुत जादा अच्छे आती है यह आधा इंच ही हमें यहाँ पर गोलाई के लिए निशान लगा लेना है इससे हमारी फ्रोक की शेफ साइड से बहुत जादा प्यारी आती है नेक की चोड़ाई हमें टू इंच रखनी है और लेंद बे इसको 3.5 इंच रखना है फ्रेंच हम यह नेक बेक और फ्रंट साइड से बरावर बनाएंगे अब हम इसको कट कर लेते हैं शोल्डर पर से भी हमें इसको हलका सा ढालदार कट कर लेना है क्योंकि शोल्डर हमारे ढालदार होते हैं इससे फिटिंग इसकी कर तयार हो गए हैं एक पीस हम इसमें से अलग कर लेते हैं और एक पीस को हम डबल करके रख लेते हैं और इसमें फ्रंट आर्म होल की गहराई कर लेते हैं इससे आर्म होल की शेप बेबी के बहुत जादा अच्छी आती है यह देख सकते हैं यह हमारी आर्म होल की कटिंग हो गई है अब दूसरे पीस में हमें इसमें बेक साइड से 3 इंच नेक खोल देना है ताकि बेबी को पहनाने में परिशानी ना हो यह हमने 2 इंच की स्ट्रीप लिए है और लंबाई में 4 इंच की लिए है इसको हम बीच से कटिंग कर देते हैं और यहां पर रखकर हमें इसको लगानी है यह टू पीस हमने घेर के लिए लिए है जिसकी लेंद 18 इंच है और चोड़ाई में यह 34 इंच है हमें इसके दोनों पीस पर एक साइड में चुन्नटे डालनी है और एक साइड से हमें इसका घेरा फॉल्ड कर लेना है यहां पर यह नेक के लिए हमने फ्रील की फैब्रिक लिया है जिसकी लेंद 3 इंच है और चोड़ाई में 34 इंच है हमें इसको डवल कर लेना है और ऐसे बारिक बारिक सी चुन्नटे इस पूरे फ्रील में डाल लेनी है यह हमने डिजाइन के लिए एक पीस लिया है जिसकी लेंद 20 इंच है और चोड़ाई में यह 34 इंच है यहां से हम एक साइड से इस पर 4 इंच का निशान लगाते हैं और दूसरी साइड से भी हमें 4 इंच का इस पर निशान लगाना है अब दोनों निशानों को हम मिला लेते हैं ये देखिए हमने दोनों निशान इसके मिला लिये हैं अब हम इसको कटिंग कर लेते हैं फ्रेंट्स ये फ्रोक बनकर बहुत जादा प्यारी लगती है एक बार आप भी अपनी बेबी के लिए इसको ट्राई करें दोनों पीस हमारे कटिंग हो चुके हैं अब हम इन दोनों पीस को ऐसे करते हुए यहां पर मिला लेते हैं और यहां से हमें इसमें हलकी सी गोलाई कर देनी है अब इसको हमें कटिंग कर देना है ये दोनों पीस हमने यहां पर इस पर कटिंग कर लिये हैं अब हम इस पर यहां पर प्लेट्स का निशान लगा लेते हैं 3 इंच पर फ्रेंड्स ये प्लेट्स हमें गहराई में बहुत जादा डालनी है और उपर की साइड हमें इसमें 1.5 इंच दिखाना है और नीचे की साइड इसका सब फेबरिक हमें कर देना है ऐसे करते हुए हमें इसमें प्लेट्स डाल लेनी है ये देखिए ये प्लेट्स हमने डाल कर दिखाई हैं आपको हम आपको स्टिचिंग करना भी बताएंगे ये हमने सीधी पाइपीन ली है दोनों पीसों में लगाने के लिए 1.5 इंच इसकी चोड़ाई है ये क्रोस की पाइपीन हमने रेब की पाइपीन ली है जिसकी चोड़ाई 1.5 इंच है ये नेक में और आर्म होल में लगाने के लिए लिए है सबसे पहले हम अपना बेक नेक तयार कर लेते हैं ये पट्टी हम रखकर लगाते हैं और दूसरी साइड को इस पट्टी को हम पलट लेते हैं बीच में हमें इसके हलका सा कट लगा देना है कट लगाते समय ध्यान रखें कि आपकी सिलाई कटे नहीं अब सब फेबरीक इस पट्टी के नीचे करते हुए हम किनारे पर एक सिलाई लगा देते हैं अब हम इसको अंदर की साइड को फोल्ड कर लेते हैं और यहां पर भी हमें इसको सिलाई लगा कर तयार कर देना है नीचे की साइड से हमें इसको चकोर करना है यह आप देख सकते हैं कितनी प्यारी सी हमारी पट्टी लग गई है अब ये फ्रील का जो फैब्रिक लिया है हमने इसको हम डबल कर लेते हैं और इसके उपर एक बड़ी सिलाई लगा लेते हैं अब हमें इसमें ऐसे करते हुए बारिक-बारिक सी चुन्नटे डाल लेनी है फ्रेंट्स यहां पर चुन्नटे हमें कमिया जादा नहीं डालनी है बिल्कुल बराबर करते हुए हर प्लेट्स में अंदर की साइड फेबरिक बराबर लेना है जिससे हमारी चुन्नटों की शेफ बिल्कुल बराबर आए फ्रेंट्स इसके बारे में कुछ पूछना हो तो आप हमें कमेंट्स करके पूछ सकते हैं और हमारी वीडियो अच्छी लगी तो फ्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा यह हमने अपना फ्रील तैयार कर लिया है नेक के लिए अब हम इस पर नेक पर लगा देते हैं नेक पर इसको सेट करते हुए हमें इस पर और नेक पर दोनों पर एक साथ जोड़कर सिलाई लगानी है यह हमने इस पर सिलाई लगा दी है यह थोड़ा सा हमारा एक्स्ट्रा फ्रील बच गया है इसको हम कट कर देते हैं अब दोनों शोल्डर हम एक साथ जोड़ लेते हैं और इस पर सिलाई लगा लेते हैं फ्रेंट शोल्डर पर हमें हमेशा डबल सिलाई लगाने चाहिए जिससे जब हम साइड में सिलीव जिया नेक में पाइपिन वगेरा लगाते हैं तो ये साइड से खुलते नहीं है अब ये हार्ब मोहल की हम पाइपिन लगा रहे हैं पाइपिन को हमें फ्रोक की रोंग पर रखना है और सीधी साइड को पाइपिन को पलटना है इस तरीके से हम पाइपिन लगाते हैं तो पाइपिन की ऊपर की साइड से फिनिशिंग बहुत जादा अच्छी आती है हम इसको फोल्ड कर लेते हैं अंदर का फेब्रिक हमें कट नहीं करना है सभी इसके अंदर की साइड को करते हुए इस पर एक सिलाई लगा देनी है और जो ये सिलाई हमारी आई हुई है ये हमें पाइपिन के नीचे ही दाब देनी है जिस सिलाई से हमने पाइपिन लगाई हुई है ये देखिए कितनी प्यारी सी हमारी आर्म होल की पाइपिन लगकर तयार हो गई है दूसरे आर्म होल में और नेक में पाइपिन लगानी है नेक में हम आपको पाइपिन लगा कर दिखाते हैं ये भी हमें फ्रील फ्रोक की रोंग साइड में रखना है उल्टी साइड में और सीधी साइड में इसको पलटना है पाइपिन को हमें हलका हलका सा कीचना है किसी भी जरुर से जादे पाइपिन को नहीं कीचना है अब हमें इसको इस साइड से भी फोल्ड कर लेना है और इस साइड से भी फोल्ड करना है और एक बार और फोल्ड करना है और उसके बाद इस पाइपिन पर हमें किनारे पर एक सिलाई लगानी है अंदर की साइड को अच्छी तरीके से फोल्ड करते हुए और जो सिलाई हमने पाइपिन लगाने के लिए लगाई हुई है उस सिलाई को हम इसी में नीचे की साइड को दाव देते हैं ये देखिए कितना प्यारे से हमारी नेक की पाइपिन बनकर तयार हो गई है यह हमारा डिजाइनिंग पीस है इस पर हम पाइपिन लगा लेते हैं इसके लिए हमने सीधी पाइपिन कट की हुई है रेब की पाइपिन हमें इसमें नहीं लगानी है यहां से गोलाई की शेप इसको पाइपिन को हमें दे देनी है जैसे हमने गोलाई में कपड़ा कट किया हुआ है अब हम इसको अंदर की साइड को फोल्ड कर लेते हैं और इसके उपर किनारे पर हम एक सिलाई लगा लेते हैं इसकी सिलाई भी हमें अंदर की साइड को दाब देनी है इस पाइपिन के नीचे की साइड को ही आप देख सकते हैं कितनी फिनिशिंग के साथ हमारी ये पाइपिन तयार हो रही है दूसरे पीस पर भी हम ऐसे ही पाइपिन इस पर लगा कर तयार कर लेते हैं अब हम इसमें आपको प्लेट्स डालना बताते हैं फ्रेंस प्लेट्स हमें इसमें काफी गहरी डालनी है तीन इंच की प्लेट हमें इसमें डालनी है और यहां पर अंदर की साइड को इस प्लेट्स को ऐसे कर देना है जिससे हमारी प्लेट्स की गहराई अंदर की साइड से काफी जादा हो जाएगी और उपर की साइड से हमें एक प्लेट्स पर दूसरी प्लेट्स को डेर इंच 1.5 इंच चड़ा देना है जिससे इनकी गहराई जादे हो जाए और कपड़े का चोड़ाई काफी कम हो जाए हमें इसको योग के आधे हिस्से के लिए तयार करना है तो हमें इसको उपर की साइड से 7 इंच के करीब तयार करना है अब ये नीचे का हमारा गहरा है इसमें हम बारिक बारिक सी चुन्नटे डाल कर तयार कर लेते हैं आप चाहे तो इसमें धागे की चुन्नटे भी डाल सकती है ये देखिए हमारी चुन्नटे डल गई है अब हम इसके सेंटर में एक निशान लगा लेते हैं आप चोक से भी निशान लगा सकती है और हलका सा कट भी लगा सकती है नीचे की साइड से हमें इसका घेरा फोल्ड कर लेना है 1.5 इंच का चोड़ाई में हम इसका घेरा फोल्ड कर रहे है यह देखे फ्रेंच यहाँ पर प्लेट्स हमने एक दूसरे के उपर चड़ा कर काफी गहरी अंदर की साइड को कर दी है 3.5 इंच की हमने यहाँ पर प्लेट्स डाली है 5 फ्लेट्स हमने इसमें एक साइड में डाली है और 5 फ्लेट्स हमें इसने दूसरी साइड में डालनी है अब हम योग पर रखकर इसको तयार कर लेते हैं इस फ्रिल की जिसमें हमने चोड़ी प्लेट्स डाली है हमें इसकी चोड़ाई सिर्फ उपर की साइड से 7 इंच करनी है यह देखिए काफी गहरी-गहरी सी प्लेट्स हमने इसमें डाली हुई है अब दूसरी साइड का हम पीस ले लेते हैं और इस पीस को यहाँ पर लगा कर इसको भी एक सेट कर देते हैं यह देखिए दोनों पीस हमारे लगकर तयार हो गए हैं अब हम इसमें साइड में से दोनों पीस को एक साथ जोड लेते हैं जिससे हमें इसको फ्रोक में लगा कर साइड की फिटिंग करने में परिशानी ना हो ऐसे ही हम अपनी दूसरी साइड में भी इसको सेट करके सिलाई लगा लेते हैं यह देखिए फ्रेंट्स हमने बेक साइड कर चुन्नटे डाल कर गहरा और योग एक साथ जोड लिया है अब हमने जिसमें डिजाइन बनाया है फ्रन्ट पीस में उसको हम योग और गहरे को एक साथ सिलाई लगा कर तयार कर लेते हैं फ्रेंट्स इसी तरह की काफी प्यारी प्यारी सी डिजाइन की वीडियो हमने अपने चेनल पर अपलोड की हुई है जिसमें बेबी के आपको हर साइज मिल जाएंगे आप चेनल पर से वीडियो देख सकते हैं अब हम इसमें साइड की फिटिंग की सिलाई लगा लेते हैं फ्रेंट्स फिटिंग की सिलाई आप अपनी बेबी का मेजरमेंट लेकर उसकी चोड़ाई के हिसाब से कम या जादा भी लगा सकती हैं नीचे की साइड से हम इसको पका करते हुए निकाल लेते हैं दूसरी साइड से भी हम फिटिंग की ऐसे ही सिलाईस में लगा लेते हैं ये देख सकते हैं फ्रेंट्स कितनी प्यारा सी हमारी फ्रोफ बन कर तयार हो गई है फ्रील का नेक बीस में काफी खुबसरत लग रहा है और यहां पर हमने बो बना कर इसमें लगा दिये आर्म होल की शेप बीस की काफी प्यारी आई है और ये देखिए इसकी डिजाइनिंग फ्रेंट्स इस तरह की डिजाइनिंग बहुत ही जादा खुबसरत बेबी के लगती है आप भी एक बार इसको अपनी बेबी के लिए ट्राइ करें फ्रेंट्स हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज लाइक कीजिए शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए बेल आइकोन प्रेस कीजिए ताकि हमारी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके हम अपनी नेक्स वीडियो में आपके लिए औ लिए खार देता और